आप देख सकते हैं
आज की वीडियो आपके लिए खास रहने वाली है। वीडियो के अंदर बिल्कुल कम बजट की अच्छी दुधारू गिर नस्ल की गायें सेल के लिए उपलब्ध करवाई जाती है। वीडियो के अंदर पाँच से सात पशु सेल के लिए उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। प्रत्येक पशु की पूरी डिटेल, कीमत, मिल्क कैपेसिटी और उसके ब्यांत की डिटेल दी जाएगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं surbhi cow farm और मैं प्रेमाराम स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। ये जो गाय आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, शानदार क्वालिटी की गाय है, थर्ड टाइम में बच्चा देने वाली है और अभी बच्चा देने में आठ से दस दिन इसके बाकी है। बात की जाए इसके प्राइस की तो आप देख पा रहे हैं इसकी प्राइस तेईस हज़ार रुपये डिमांड की गई है। और इसकी मिल्क क्षमता की बात की जाए तो ये इस ब्यांत में 12 से 13 लीटर के बीच पर डे का मिल्क निकाल देगी। बहुत ही शानदार क्वालिटी की गाय है, तो बिल्कुल कम बजट की गाय आज आपको सेल के लिए उपलब्ध करवाई गई। आज की वीडियो नागोला से अनीश अहमद जी के फार्म की है। ये गांव नागोला, तहसील भिनाय, जिला अजमेर, राजस्थान में स्थित है। ये जो दो नंबर पर आप गिर नस्ल की बछड़ी देख पा रहे हैं, शानदार क्वालिटी की बछड़ी है और अच्छी कद काठी की बछड़ी है। ये अभी डेढ़ साल की है, इसकी उम्र अभी डेढ़ साल ही है और अच्छी ब्रीड लाइन की बछड़ी है। और इसकी कीमत की बात की जाए तो अनीश अहमद जी ने इसकी कीमत एकदम रिजनेबल यानी ग्यारह हज़ार रुपये डिमांड की है। अगर आप इसके बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो अनीश जी के कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर दिए हुए हैं। भाई साहब का सेल परचेजिंग का काम है, बहुत ही शानदार ब्रीड लाइन के अच्छे और उचित कीमत के पशु रखते हैं। जब हमें अपना बजट छोटा रखना है, पशुओं पर कम लागत वाले पशु खरीदने हैं, तो थोड़ा बहुत हमें ब्रीड लाइन के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। हैवी ब्रीड का पशु खरीदेंगे तो बजट भी हैवी लगेगा। जिनका बजट छोटा है उन भाइयों के लिए आज की वीडियो बेहद खास रहने वाली है। बहुत शानदार बछड़ी भाई साहब ने सेल के लिए उपलब्ध करवाई है। और ये नंबर तीन पर आप एक शानदार देसी ब्रीड लाइन की गाय देख पा रहे हैं, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की गाय है और ये अपने थर्ड लैक्टेशन में है और अभी बच्चा देने में लगभग आठ से दस दिन बाकी है, तब तक एक अच्छा आर्डर बन जाएगा। अच्छी क्वालिटी की गाय है, ठंडे और शांत स्वभाव की गाय बताई गई है। और बात की जाए इसके मिल्क क्षमता की तो ये दस से ग्यारह लीटर के बीच पर डे का मिल्क निकाल देगी। अच्छी कद काठी की गाय है, देसी है, शुद्ध देसी गाय आप देख पा रहे हैं। और बात की जाए इस गाय के प्राइस की तो अनीश अहमद जी ने गाय की बिल्कुल प्राइस रिजनेबल डिमांड की है, यानी दस हज़ार रुपये।
इस गाय की प्राइस अनीश अहमद जी ने दस हज़ार रुपये डिमांड की है, तो बहुत ही रिजनेबल प्राइस है। कोई भी भाई कम बजट की गाय खरीदना चाहता है तो वो अनीश जी से उनके कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क करें। भाई साहब का सेल परचेजिंग का काम है। और भी इनके फार्म पर ऐसे 10 से 15 पशु सेल के लिए उपलब्ध रहते हैं। हर वक्त आप कभी भी इनके फार्म पर विजिट करके अपने मन मुताबिक रिजनेबल कीमत के पशु का सिलेक्शन कर सकते हैं। ये नंबर चार पर जो आप गाय देख पा रहे हैं, ये भी गिर नस्ल की गाय है और शानदार कद काठी की, फुल बेक में उल्टे तवे की माफिक ऊपर उठा हुआ ढाल की तरह चौड़ा सर है और ब्लैक टीथ सप्लीमेंट की गाय है, अच्छी कद काठी है, बढ़िया क्वालिटी की गाय है और ये ताज़ा ब्याई हुई गाय है, यानी इसे ब्याए हुए सात से आठ दिन हो गए हैं और इसके नीचे है मेल काफ यानी बछड़ा है। अभी इसके नीचे दस लीटर पर डे का मिल्क रेडी बताया जाता है। जो भी इच्छुक बायर है वो फार्म पर उपस्थित होकर दो टाइम देख परख कर अपने हाथ से मिल्किंग करके गाय को खरीद सकता है और इसकी कीमत भी एकदम रिजनेबल यानी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ओनली यानी पच्चीस हज़ार रुपये डिमांड की गई है। गाय के बारे में और अधिक जानकारी, कीमत में बार्गेनिंग और ट्रांसपोर्ट सुविधा के बारे में पूछना हो तो अनीश जी से उनके कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क किया जा सकता है। जो भी भाई आज पहली बार अपने चैनल के माध्यम से वीडियो देख पा रहे हैं, उन सभी भाइयों से मेरी रिक्वेस्ट है कि वो अपने चैनल surbhi cow farm को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और ऑल नोटिफिकेशन बेल को सिलेक्ट करें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके। मेरे द्वारा दी गई जानकारी और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, कमी रह गई हो तो कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव दें, अगले वीडियो में सुधार करेंगे। फिर मिलते हैं इसी प्रकार के एक और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।